Hello everyone, good morning, welcome back to my new blog. कैसे हैं आप सभी? आई होप आप लोग भी बहुत अच्छे होंगे। तो चलिए, सुबह का वक्त हो चुका है, थोड़ा बहुत काम नाश्ता पानी का हो गया है। सबसे पहले लगते हैं क्लीनिंग के काम में। तो यहाँ से मैंने स्टार्ट कर दिया बेडरूम से। तो बेडशीट इसमें पड़ी हुई थी बिस्तर में, तो इसको हमने फ़ोल्ड किया। फ़ोल्ड करने के बाद फटाफट से बेडशीट जैसे कि रखने लगी तो पता नहीं पूरी बेडशीट ऊपर नीचे करके होके रखी थी, सारी ख़राब। तो इनको सारी को मैं थोड़ा सा सेट करना है, कोई ना कोई बेडशीट निकाला होगा तो इसीलिए थोड़ा सा ना बेडशीट इधर से उधर फैल गई थी। तो जो बेडशीट कम यूज होती है ना, तो उनको फ़िलहाल मैं नीचे रख देती हूँ। जो अभी एक दो दिन में यूज करना है तो उनको बेडशीट को ना ऊपर मैंने रख दिया है। और अभी फ़ोल्ड करके इसमें एक बेडशीट जो भी फ़ोल्ड करी है उसको ऊपर ही रख दिया है, क्योंकि कभी ओढ़ने के लिए भी निकाल लेते हैं तो बेडशीट पतली वाली, तो इसलिए उसको हमने ऊपर ही रख दिया है। इसके बाद बारी आती है प्रेस व्रेस, प्रेस व्रेस किए हुए कपड़े वपड़े में तो फैला हुआ है। इस साइड का भी मैंने खोला तो इधर के भी पूरा पॉलीथीन ऊपर नीचे होके रखे थे। कुछ ना कुछ सबका सामान जैसे कि रखा रहता है, इनका भी कुछ ढूंढते हैं, खासकर जेंट्स कुछ अगर ढूंढते हैं तो वो ठीक ठाक तो करते हैं नहीं कि कोई भी चीज़ जैसे लिया है वैसे ही रख दिया जाए, पर नहीं, उनका तो काम है कि अपना कोई भी जो आवश्यकता वाली चीज़ निकाल लेना, फिर तो चाहे चीज़ें पूरे घर में फैली रहें, कोई मतलब ही नहीं है। तो यहाँ भी मैंने जल्दी जल्दी से सारी चीज़ों को अच्छे से रखा है। और अभी आप देखिएगा ना इसमें कितना ज़्यादा स्पेस हो जाएगा। अभी तो जैसे कि आप लोगों ने देखा इसको खोला तो मैंने फुल था, मगर अच्छे से चीज़ें रख देते हैं ना तो स्पेस भी अच्छा खासा इसमें हो गया था। जो खाली हमें मतलब पॉलीथीन पड़ी रहती हैं और बैग हो गए तो मैं उसी में रख देती हूँ, और फ्रेश भी मैंने फ़िलहाल उसी में रख दिया है। इसके बाद बारी आती है ढेरों कपड़ों के, कुछ कपड़े इसमें धुलने वाले हैं, कुछ टावल टूबल मुझे धुलना भी है। साथ ही साथ जैसे कि एक दो दिन मैंने साड़ी पहनी तो साड़ी ना धुल के और टोकरी में ही रखती गई थी। अब मैं इस अभी फ़िलहाल इनकी आवश्यकता है नहीं, पहनना नहीं है, तो इसीलिए इन सब साड़ियों को मैं लगा देती हूँ अलमारी में, ताकि इसका टोकरियों का स्पेस खाली हो जाए। तो जैसे कि कपड़े धुलते रहते हैं, हफ्ते का हो जाता है ना, तो टोकरी में ही रखते रहते हैं बस फोल्ड करके, फिर एक दिन पूरे कपड़े अलमारी में सेट कर देते हैं। कुछ कुछ चीज़ें रखी रहती जैसे कि टोकरियों में जैसे टावल हो गया रख दिया, थोड़े बहुत एक दो जोड़ी सॉक्स रख दिया, हैंकी रख दी, ये रखी रहती हैं। बाकी की सारी चीज़ें अलमारी में मैं सेट कर देती हूँ। थोड़ा सा अलमारी ठीक भी करना था, इनके इधर की सारे ना इनके टी शर्ट टी शर्ट ना पूरा फैला के रखे हुए थे, तो थोड़ा सा उसको मुझे ठीक ठाक भी करना था। साथ में जो ये बॉक्स है इसके ऊपर का जो मैं पर्दा डाल के रखती हूँ कवर, वो भी हट गया, तो उसको भी मैंने ठीक ठाक किया जल्दी से।
इसके बाद बारी आती है, कुछ कपड़े हमारे थे, कुछ बच्चों के थे, मेरे और कुछ बच्चों के, तो अपने इधर साइड लगाए हैं। जो धुलने वाले हैं उनको फटाफट से वॉशरूम में रख देना है। और ये टावल धुली हुई है तो इसको हमने रख दिया है अलमारी में। और ये तीनों टावल अभी फ़िलहाल मैं टोकरी में ही फोल्ड करके रख दूँगी। फिर अगर मशीन लगाऊँगी तो फिर एक दो टावल मुझे इसमें से ना धुलना भी है। तो इसके बाद जो दुपट्टे उपट्टे थे ये सारे मुझे रख देना वॉशरूम में, जब मशीन लगाएंगे तो फिर धुल देंगे। इसके बाद बारी आती है हॉल की, तो इसकी भी मुझे बेडशीट निकालनी है धुलने के लिए और थोड़ा सा हॉल का लुक थोड़ा सा चेंज करना है। जैसे कि पापा मम्मी अभी फ़िलहाल चले गए हैं और ये भी गए हुए हैं और ख़ासकर मयंक दोनों लोग गए हुए हैं। तो फ़िलहाल अभी इतना ज़्यादा स्पेस लेटने के लिए किसी को चाहिए नहीं, तो फ़िलहाल सोफ़ा हम कर देते हैं बंद ताकि थोड़ा सा स्पेस भी हो जाए। और सोफ़े के नीचे ना बहुत ज़्यादा ना गंदगी फैली हुई है तो ना साफ़ सफाई भी हो जाएगी, क्योंकि डेली नहीं हो पाती थी। और धूल वूल तो आज आप लोगों को पता ही है कि घर मतलब अभी अगल बगल बहुत ज़्यादा घर बन रहे हैं, जिसकी वजह से तो रेत मिट्टी तो आती ही रहती है, इसकी तो कमी ही नहीं है। तो चलिए फटाफट से बेडशीट झाड़ देते हैं और इस ना जो धुलने वाली बेडशीट है इनको धुल देंगे। करते हैं सोफ़ा बंद। जैसे ही सोफ़ा बंद किया इतनी ज़्यादा धूल नीचे थी कि मतलब पैर रखना ही मुश्किल था। और मैंने फटाक से फ़ैन बंद किया क्योंकि पूरा कचरा उड़ा जा रहा था इधर से उधर, इसलिए पूरा फ़ैन बंद कर दिया। पहले लगाऊंगी झाड़ू सबसे पहले और इसके बाद फिर जो भी जो नीचे बिस्तर डला हुआ है इसको मैं बाद में हटाने वाली हूँ। थोड़ा सा साइड करती हूँ कचड़े को ताकि ना इतना ज़्यादा ना फैला रहे। और यहाँ की जो बेडशीट है इनको नहीं धुलना क्योंकि इसके ऊपर एक बेडशीट डली हुई थी तो गंदी बिल्कुल भी नहीं हुई है, साफ़ सुथरा है। इसके बाद झाड़ू मैंने थोड़ा सा निकाला। झाड़ू निकालने के बाद और ये जो गद्दे डले हुए हैं ना इनको मैं फटाक से डालती हूँ, मतलब साइड में रख देती हूँ। नीचे जो कारपेट डला हुआ है इसको भी हमने हटा दिया। साथ ही साथ साथ जैसे कि बताया कि सोफ़े का थोड़ा सा डायरेक्शन मुझे चेंज करना है तो एक सोफ़ा सामने रख देती हूँ और इसके सामने ना जो इसकी टेबल है उसको रख दूँगी, कोई आए तो बैठने वैठने के लिए हो जाएगा। और जहाँ पास दूसरा बेडशीट सोफ़ा सॉरी डला हुआ है और जो स्पेस सामने खाली हो गई वहाँ पास हम डाल देंगे दोनों गद्दे, क्योंकि ऑफकोर्स एसी लगा है यहाँ पास, तो इतनी ज़्यादा गर्मी पड़ती है तो हॉल में ही हम सब सोते हैं। और जब से गर्मी पड़ने लगती है तब से तो सब लोग हॉल में ही, और सही भी है, नहीं तो बेडरूम में तो बिल्कुल भी बच्चों के रूम में इतनी ज़्यादा गर्मी है। और एसी लगाने का रीज़न था यहाँ पास कि अगर अगर हम बेडरूम में एसी लगा देते हैं तो ऑफकोर्स वहाँ ज़्यादा लोग नहीं आ पाते हैं, मुश्किल से अगर चार पाँच ही लोग सो सकते हैं, कोई आ भी गया तो। और हॉल में है कि ज़्यादा स्पेस है, ज़्यादा लोग भी सो सकते हैं। अगर कोई आता जाता है घर से तो आराम से आप ना दस लोग आराम से हॉल में नीचे बिछा के सो सकते हैं। तो हॉल में एसी लगाने का रीज़न यही था कि आ, मतलब स्पेस अच्छा खासा है, आप आराम से पूरे में बिस्तर बिछा लो और यहीं पास लेटो तो सबके लिए होता है। ये नहीं कि बेडरूम में लगेगा तब को कम कम घर के ही लोग जाएंगे या गेस्ट आ जाएंगे तो नहीं जा पाएंगे, तो इसीलिए हम लोगों ने हॉल में लगाया था। कभी अगर भगवान चाहेगा तो बेडरूम में फिर देखेंगे। तो चलिए इसके बाद झाड़ू लगाया, आ, पूरे घर में बारी आती है डस्टिंग की, तो फटाफट से डस्टिंग कर लेती हूँ। और जो ना अब काम ज़्यादा दिखता नहीं है, दस मिनट की वीडियो थी मगर काम करते करते ना थोड़ा सा टाइम हो ही गया था। और ख़ास करना इतनी ज़्यादा गर्मी पड़ती है, गर्मी की वजह से गुस्सा भी आती है। और कि जितने जल्दी का सुबह सुबह निपटा लो काम उठ के फटाक से ना, वो उतनी ही आसानी होती है। जैसे दिन चढ़ने लगता है ना तो फिर गर्मी बहुत ज़्यादा हो जाती है। तो चलिए इसके बाद बारी आती है वॉश बेसिन साफ़ करने की। थोड़ा सा इसमें जो कपड़े वाली साबुन उससे लगा के अच्छे से ब्रश को दो मिनट के लिए रगड़ देना है तो अच्छे से साफ़ हो जाता है। और बस क्योंकि इसको जो छोटी मोटी डेली की सफाई है, जैसे डस्टिंग हो गई, वॉश बेसिन हो गया और बाहर की धुलाई, ये ना छोटी मोटी जो क्लीनिंग है डेली की क्लीनिंग होती है, किचन क्लीन करना। और तो ये इतना कितना भी आप कर लो कि आज नहीं करेंगे, मगर ये काम ना करना ही पड़ता है। कुछ काम ऐसे हैं कि आप वीकली कर सकते हैं या डेली नहीं कर अवॉइड कर सकते हैं, मगर कुछ कुछ काम है आपको करना ही करना है। तो चलिए अच्छे से साफ़ करने के बाद जो यहाँ पास कपड़ा रखा रहता है तो अच्छे से साफ़ कर देते हैं। जो पानी इस तरह इधर उधर गिर गया है, कपड़े रखने का रीज़न है कि यहाँ पास छोटा सा वॉश बेसिन है, जैसे कि हाथ धुला, फेस धुला, तो ना बाहर पानी गिर जाता है, जिसकी वजह से एक यहाँ पास ना कपड़े हम रखना ही रखना ही पड़ता है, नहीं तो फिर इधर उधर पानी फैल जाता है। इसके बाद ही यहाँ पर सारी चीज़ें रखी रहती हैं। स्टैंड को अच्छे से साफ़ किया, फिर सारी चीज़ें जैसे कि तैसे यहाँ पास हमने सेट कर दिया। तो जो डेली यूज़ की ज़रूरत की चीज़ें होती हैं वही यहाँ पास रखते हैं, बाकी का जो टीवी यूनिट है तो वहाँ पास रख देते हैं, जिसको आवश्यकता हो तो वहाँ से निकाल के यूज़ कर सकते हैं। बस डस्टिंग लास्ट की रह गई है बेडरूम की, तो फटाफट से बेड की किया, थोड़ा सा कांच वाली जो टेबल है इसका मारा इधर उधर से, और लास्ट में करते हैं डस्टिंग। जो अलमारी है ज़्यादा गंदी तो नहीं थी, बस हल्का हल्का सा यहाँ पास मैंने भी हाथ इसमें मार ही दिया है।
एवरीवन गुड आफ्टरनून। तो दोपहर का वक्त हो चुका है और हमारा लंच हो चुका है। तो आज हमने बनाया था चावल फ्राई। चावल थोड़ा सा भी बच गया है, बस ये छोटे मोटे थोड़े से एक बर्तन है तो इनको मैं साफ़ कर लूँगी। और साथ ही साथ एक बर्तन रखे हुए हैं सुबह के, मतलब कल वाले जो बर्तन थे उन्हें हमने कुछ साफ़ कर लिया था रात में, कुछ मैंने छोड़ दिया था। जैसे पापा मम्मी कल गए साढ़े दस बजे घर से ही निकले थे, फिर मन ही नहीं किया बर्तन सर्तन धुलने को, तो जो भी बड़े बड़े बर्तन थे मैंने धुल लिए थे, बाकी ऐसे छोड़ दिए थे। फिर सुबह उठ के मैं सबसे पहले बर्तन धुली हूँ और ये सूख ही चुके हैं बस, क्योंकि घर के काम कंप्लीट कर, झाड़ू पोछा पूरा बिस्तर उस्तर झाड़ के करना था तो इधर का नहीं कर पाई थी। अब भी चलते हैं, रेस्ट करेंगे। इसके बाद शाम के टाइम में सारे बर्तन लगाऊंगी, जो छोटे मोटे बर्तन हैं उनको धुलूँगी, ज़्यादा है भी नहीं। तो चलिए अभी गर्मी है बहुत और आज काम थोड़ा सा ज़्यादा था, और क्योंकि पूरा हॉल वॉल क्लीन करना था, रूम हो गया, बच्चों का रूम अभी छूट गया है तो उसको मैं कल साफ़ करूँगी और उसकी ना बेडशीट भी मुझे निकालनी है। तो चलिए आप लोग बने रहिए और अपना अपना ख्याल रखिए, गर्मी बहुत ज़्यादा है। चलते हैं, मिलते हैं आप लोगों से थोड़ी देर के बाद।
तो चलिए इसके बाद बारी आती है शाम को चाय बनाने की। तो यहाँ पर सबसे पहले जो बर्तन बर्तन थे तो वो मैं लगा देती हूँ। कुछ मैंने लगा दिए, थोड़े बहुत ही रह गए थे, जैसे कि बड़े बड़े हो गए बर्त स्पून हो गए, ये सारी चीज़ें मैं सेट कर देती हूँ। बाकी के प्लेट्स स्लेट हो गई, बड़े बर्तन हो गए, ये सारे मैंने पहले ही लगा दिए हैं। तो चलिए बर्तन ना थोड़े से ज़्यादा होगा, जैसे कि अभी आप लोगों को मैंने थोड़े टाइम पहले दिखाया ही था। और मुझे लगता है जितने भी स्पून थे ना सारे ही गंदे थे, छोटे मोटे ना कहो बड़े वाले सारे ही गंदे थे। तो यहाँ पास मैं दूध भी आ गया था, दूध भी रख दिया है पकने के लिए, चाय भी बनने के लिए अभी मुझे रखना है। तो पहले वाला काम ख़त्म कर लेते हैं, फिर फटाफट से रखते हैं चाय बनने के लिए। तो ज़्यादा नहीं, एक कप ही बनाना है खुद के लिए फ़िलहाल, तो एक ही कप मैं रखूँगी बनने के लिए, ज़्यादा नहीं। तो चलिए इधर वाला काम होता है ख़त्म, थोड़े बहुत कप सफ रह गए हैं तो ये भी मैं लगा देती हूँ। तो इवनिंग का जो काम होता है ना सबके घर में मुझे लगता है ऐसे ही स्टार्ट होता होगा चाय से ख़ासकर। तो चाहे गर्मी हो चाहे ठंडी, चाय तो मतलब चाहिए ही चाहिए, चाहे कुछ भी हो जाए। चाय के बिना तो जिसकी आदत पड़ गई वो रह ही नहीं सकता है। तो चलिए यहाँ पर मैंने रख दिया एक कप बनने के लिए, बर्तन सारे लगा दिए हैं और बस फटाक से चाय बनाते हैं। इसके बाद पेड़ पौधों को पानी देना है, बाहर अंदर छत वालों को सबको। तो जल्दी से थोड़ा सा मौसम ठंडा हो जाए इसके बाद पानी देंगे। ऑफकोर्स इतनी ज़्यादा गर्मी पड़ती है तो पौधों को भी पानी चाहिए और दोनों टाइम अगर डाल सकते हैं तो, तो बहुत ही अच्छा है। इसके बाद दूध रखा हुआ था थोड़ा सा फ्रिज में कल वाला, तो उसको हमने निकाला, यहाँ उसकी मलाई निकाल के और कंटेनर में रख दिया। कंटेनर भी मलाई वाला ना अब फुल हो गया है, इसका भी मक्खन बनाने के लायक हो गया। तो देखते हैं कल ये आ, मतलब बनाएंगे इसको, इसका मक्खन। और फिर दूध हमने फ्रिज में ही रख दिया कि बच्चों को ना कॉफ़ी वॉफ़ी बनाते हैं तो दूध फ़िलहाल फ्रिज में ही डाल दिया है। मलाई भी साथ ही साथ फ्रिज में ही रखती हूँ ताकि ख़राब ना हो, नहीं तो गर्मी के टाइम में ना स्मेल करने लगी, क्योंकि हफ्ते से ज़्यादा हो जाती है मलाई इकट्ठा कर कर के तो स्मेल्स करने लगी। इसलिए फ्रिज में ठंडी या गर्मी कभी भी हो मैं फ्रिज में ही रखती हूँ मलाई। जब आ, मतलब उसका मक्खन बनाना होता तो फिर निकाल लेते हैं। चलिए इसके बाद फिर आ गए थे छत में, पौधों नीचे वाले पौधों को पानी हमने दे दिया है, रह गए थे छत में, तो छत के भी पौधे सारे ही सूख गए हैं, थोड़े बहुत ही बचे हैं फ़िलहाल। अभी बारिश और इसका मौसम आएगा तो ठीक ठाक हो जाएंगे। कुछ पौधे थे मैंने तोड़ भी दिया है, जैसे कि पपीता के पौधे थे तो उनको मैंने तोड़ दिया, बिल्कुल ख़राब हो गए थे तो हटा दिया है। अभी बरसात आएगी तो उनमें ना नए पौधे लगाने वाली हूँ। इसके बाद बारी आती है रात की, तो खाने में आज हम दो ही हैं तो समझ में भी नहीं आता ना, जब कोई होता नहीं जेंट्स तो समझ में नहीं आता कि आखिर बनाएँ क्या। अपने खुद के पेट के लिए हम ना थोड़ा सा ढेर खा जाते हैं कि अरे चलो कुछ भी बना लेते हैं, तो ऐसे यहाँ पास ना कुछ भी ही बनने वाला है। तो चलिए फटाफट से मैं आटा लगाती हूँ और इसी के साथ ना इस ब्लॉग को मैं ख़त्म भी करूँगी। कैसी लगी आप लोगों को मेरी वीडियो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करके जाइएगा।